नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे पौधे हैं जो हमारे भाग्य को बदल सकते हैं, बस उसका सही तरीके से इस्तेमाल करना चाहिए। तो आज हम जिस पौधे की बात करेंगे उसका नाम है अतिबला। ये आपके घर के आसपास या रोड साइड कहीं भी आपने देखा होगा इस तरह का पौधा। इसमें एक सुनहरे रंग का पुष्प आता है और इसका जो फल होता है ना, उसका बस ये समझ लें आकार ही आपको कहीं भी बरबस ही आकर्षित कर लेगा। तो इस पौधे का नाम अतिबला है। जैसा कि नाम से आप जानते हैं, अतिबला का मतलब है इसमें बहुत सारे बल हैं, बहुत सारे गुण हैं।
अतिबला के आयुर्वेदिक उपयोग भी किए जाते हैं। आयुर्वेद के तौर पर शरीर में जाकर एंटी डायबिटिक कंपाउंड का काम करता है और इसके पत्तों का सेवन करने से शरीर इंसुलिन बनाने के लिए उत्तेजित हो जाता है, जिससे रक्त में शर्करा का स्तर कम हो जाता है। यहाँ तक कि आयुर्वेद के अनुसार अतिबला के पत्तों और जड़ों में खास प्रकार के तत्व होते हैं, जिससे पथरी बनने की समस्या कम होती है, पथरी पेशाब में घुलकर निकल आती है। अतिबला से खांसी भी दूर की जाती है। इसके सेवन से खांसी के साथ ही अंदर जितनी बलगम जमी हुई है वो भी बाहर निकल आते हैं। और इसके साथ इसका सेवन करना किसी आयुर्वेदिक वैद्य की सलाह से ही कीजिएगा, क्योंकि आप अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो अगर ये विष रोधी है तो विष पैदा भी करता है, इसलिए ज़्यादा की संख्या में नहीं करना चाहिए इस मात्रा में इसका सेवन, नहीं तो सर में दर्द या सीने में जलन, उल्टी हो सकता है। कैसे प्रयोग करेंगे? देखिए, इसका काढ़ा बनाकर पत्तों के चूर्ण को गर्म पानी के साथ या पत्तों के रस को गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। जड़ छाल पत्तों का लेप स्किन पर कर सकते हैं। तो इस तरह से आप करते हैं तो उत्तम है, लेकिन आ, किसी भी प्रयोग को करने के पहले आप एक बार नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले लें। इसके बहुत सारे टोटके भी हैं।
और आयुर्वेद में एक ये बहुत ही महत्वपूर्ण जड़ी बूटी है। कई बार आप तंत्र क्रियाएं, नकारात्मक ऊर्जाएं या फिर कुछ शारीरिक परेशानियों के कारण बहुत परेशान रहते हैं, तो ऐसे में इस पौधे का चमत्कारिक लाभ आपको हर मुश्किल से बाहर निकाल देगा, क्योंकि आयुर्वेद में इस जड़ी बूटी का बहुत महत्व बताया गया है। तो ये मामूली पौधा नहीं है, बल्कि एक ऐसा पौधा है जिसके बारे में यदि आपको पूरा ज्ञान हो जाए तो कई तरह की बीमारियों से आप मुक्त हो सकते हैं। और साथ ही ये औषधीय पौधा होने के साथ तंत्र मंत्र नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त करने वाला, धन को आकर्षित करने वाला पौधा है। इस पौधे के बहुत सारे गुण हैं। माना जाता है कि इस पौधे के जड़ का प्रयोग आपके बहुत सारी शारीरिक मुश्किलों को समाप्त कर देता है।
तो इस पौधे के बारे में हमारे तंत्र शास्त्र में बहुत सारे प्रयोग बताए गए हैं, आयुर्वेद में भी बहुत सारे इसके प्रयोग हैं। तो चलिए आज हम आयुर्वेद, सिद्ध और यूनानी चिकित्सा पद्धति के अनुसार आज हम आपको कुछ महा प्रयोग बताएंगे, कुछ ऐसी बातें बताएंगे जो सुनकर आपको लगेगा कि हाँ, ये ज्ञान हमको पहले ही प्राप्त होना था। तो अब से इस पौधे को आपको फेंकना नहीं है, बल्कि कहीं भी दिख जाए तो इसका फायदा आपको जरूर उठाना है। देखिए, सबसे पहली बात तो इस पौधे के चमत्कारी गुण तो हैं, लेकिन जब भी इस कोई भी आप प्रयोग करते हैं, खासकर तंत्र मंत्र, तो आप शनिवार, रविवार या मंगलवार का दिन चुनिए और एक दिन पहले निमंत्रण देना चाहिए। निमंत्रण देने उससे क्या होता है ना, पौधे के गुण बढ़ जाते हैं, पौधे भी आपको अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देते हैं। जैसा कि हमारे धर्म में आप किसी को निमंत्रण देने जाते हैं वो बहुत खुश होते हैं, उसी तरह अगर आप पौधे को निमंत्रण देंगे तो खुशी पूर्वक आपकी हर कष्ट को हर लेंगे। तो इस पौधे का पत्ता, जड़ और इसका फल हर किसी में गुण है, तो आप निमंत्रण कैसे देंगे? देखिए, वैसे तो अगर आपके पास समय नहीं, आते जाते कहीं दिख जाए तो आपके पास पानी का बोतल रहता है, थोड़ा सा पानी जड़ में डाल दीजिएगा। और अगर आपके पास खुले पैसे हैं, छुट्टे पैसे हैं, तो एक सिक्का वहां पर, एक रुपए का सिक्का जो भी आपके पास है वहां पर रख दीजिएगा जड़ के पास, और बोलिएगा प्रणाम करके, आपकी जो समस्या है, धन की मुश्किलें हैं, स्वास्थ्य की मुश्किलें हैं, तो आप बोलिए कि आप कल लेने आएंगे और आज आप उनको निमंत्रण देने आए हैं। फिर अपनी परेशानी बताइए, अपना नाम बताइए, अपना जगह का नाम बताइए कि आप कहाँ से आए हैं, आपका नाम क्या है, अपना परिचय दीजिए और कहिए कि हमें ये समस्या है, संतान नहीं हो रहा, धन की प्राप्ति चाहिए, घर में तंत्र मंत्र क्रियाएं हैं उससे मुक्ति चाहिए। तो ये बोलिए उनको जो भी आपकी मुश्किलें हैं, और बोलिए हम आपको कल लेने आएंगे। अगर मान लेते हैं आपको उस दिन समय नहीं है, शनिवार के ही दिन आपको रविवार मंगलवार के दिन दिख गया, तब तब आप उसी दिन भी ला सकते हैं। प्रणाम करके बोलिए कि चलिए आप मेरे साथ, हम आपको ले जाने आए हैं। फिर उस पौधे का जड़ को थोड़ा सा आप उखाड़ कर तोड़ कर ले आए। जरूरी नहीं है कि पूरा पौधा उखाड़ा जाए, आप मिट्टी हटाएंगे तो जड़ ऊपर में ही रहता है, थोड़ा सा जड़ तोड़ कर ले आना है आप। तो सबसे पहले हम आपको पत्ते का वहां प्रयोग बता देते हैं। देखिए, इसकी जो पत्तियां होती है ना और इसकी जड़, दोनों का ही प्रयोग होता है। तो पहला प्रयोग ये है कि तीन पत्ते तोड़कर ले आइए, अगर धन की मुश्किल है आपके जीवन में तो। अब इन पत्तों को अपने धन स्थान पे रख दे, किसी भारी वस्तु से दबाकर, और कामना करें कि धन स्थिर हो जाए। एक महीने के बाद आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। आप अगर घर में धन स्थान पर नहीं भी रखना चाहते कोई बात नहीं, जहां पर आप बाहर में भी पर्स रखते हैं या कुछ पैसे रखते हैं वहां पर भी रख सकते हैं, और किसी भारी वस्तु से दबा दीजिएगा इस पत्ते को। एक महीने के बाद उसे उठाकर मिट्टी में दबा दें।
एक महीने में ही आपको असर आ जाएगा। आप देखिएगा धन का खर्चा कम हो गया है और जो बेवजह धन खर्च हो रहा था वो समाप्त हो गया, बरकत बढ़ गई है, क्योंकि ये इसकी पत्तियां धन को खींचता है। अब दूसरा प्रयोग देखिए, अगर संतान की चाहत है तब आप थोड़ा सा जड़ लाइएगा। इस जड़ को लाने के बाद बस आपको निमंत्रण वैसे ही देना है। लाने के बाद इसको देखिए, हमने आपको पहले भी आकरे के पौधे के बारे में बताया था कि जड़ से कैसे संतान प्राप्ति होती है। उसी तरह अतिबला के जो फायदे हैं ना वो बहुत है। अब इसको जड़ को लाकर उसको अच्छे से साफ कर ले, फिर पूजा स्थान पर रखें। जैसे आप भगवान की पूजा करते हैं जड़ की भी पूजा करें। और तीन दिन के बाद इस जड़ को कूट कर जो महिला प्रेग्नेंट होना चाहती हैं वो थोड़ा-थोड़ा करके प्रयोग कर सकती हैं, जैसे कि रोटी वगैरह के साथ भी खा सकती हैं या ऐसे भी थोड़ा सा शहद के साथ चाट सकती हैं। थोड़ा-थोड़ा, ज़्यादा नहीं, एक चुटकी से भी कम, बस नियम करना है क्योंकि इसके फल बहुत है। अब देखिए इसका स्वास्थ्य की समस्या में भी इसका प्रयोग होता है। तो उसके पहले एक और बात, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तब लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। तो हमने कहा जैसे कि स्वास्थ्य के लिए भी बहुत गुणकारी है। अतिबला के पत्तों को पानी में उबालकर अगर काढ़ा बनाकर ताड़ का गुड़ मिलाकर इसको पिए तो बवासीर में राहत मिलती है, यानी कि जो दस्त होने में दिक्कत होती है। अब कई बार क्या होता है ना, पेट में दर्द होता है, ऐसे में अतिबला के साथ आप सूंठ मिलाकर दूध के साथ पिए तो पेट दर्द में भी आराम मिलता है। हालांकि कोई भी आयुर्वेदिक प्रयोग किसी वैद्य के ही सलाह से करना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, लेकिन ये इसके गुण हैं, हम आपको गुण बताना चाहते हैं। शरीर को बलशाली बनाता है, फौलाद जैसा कठोर बना देता है इस पौधे के इस्तेमाल करने से। अगर कमजोरी ज़्यादा है, शरीर में खाया पिया नहीं लग रहा, तो अतिबला के बीजों को पकाकर खाने से शरीर में ताकत बढ़ जाती है। साथ ही साथ अतिबला का जो प्रयोग है वो यूरिन की मुश्किलों को भी समाप्त करता है काढ़ा बनाकर इसके पीने से। और अगर बार-बार पेशाब आने की समस्या है तो जड़ की छाल को पाउडर यदि चीनी के साथ लें बार-बार, पेशाब आने की समस्या समाप्त हो जाती है। कई बार मसूरे में थोड़ा सा दिक्कत आ जाती है, सूजन आ जाती है मसूरों में, तब आप पत्तों का काढ़ा बनाकर तीन चार दिन कुल्ला करेंगे तो मसूरों की जो समस्या है वो भी समाप्त हो जाती है। अतिबला ज़्यादातर गुर्दे की परेशानियों को समाप्त करता है, गठिया जो ज्वाइंट पेन होता है उसको समाप्त करता है और साथ ही दस्त में भी लाभ करता है, यहाँ तक कि मिर्गी के दौरे में भी लाभ देता है। अगर स्किन की परेशानी है तो भी ये ठीक करता है। एंटीऑक्सीडेंट, एंटी जो जीवाणुरोधी गुण होते हैं, इस पौधे में होते हैं और मधुमेह यानी कि जो डायबिटीज़ की समस्या है, महिलाओं के जो प्रजनन प्रणाली के लिए भी अतिबला का जैसे मैंने आपको बताया लाभ होता है और यहाँ तक कि रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ाता है, संक्रमण से भी आपको बचाता है ये अतिबला का पौधा। देखिए, इसका पेस्ट बनाने के लिए पत्ती बीज को पानी में से कुचला जाता है और फिर रस को पूरी तरह से इस्तेमाल किया जाता है इसका। अगर आप पत्तों के पाउडर और गेहूं के आटे के मिश्रण का भी आप प्रयोग कर सकते हैं, रोटी बनाकर खा सकते हैं, काढ़े के रूप में खा सकते हैं, बीज का पाउडर को पानी के साथ भी ले सकते हैं, पौधे को जड़ों का पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके बहुत सारे गुण हैं। हम फिर मिलेंगे, बहुत सारी बातें करेंगे, फिलहाल विदा लेते हैं। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।